Hello everyone, welcome on on study. हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है वो है inspection and quality control, और उसमें जो आज हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है stages of inspection and quality control. So start करते हैं आज का lectures. So stages of inspection and quality control के जो इंस्पेक्शंस हैं वैसे तो वो बहुत हैं, जैसे कि ये design stage, earth work, foundation stage, electricity stage और सैनिटरी स्टेज। बट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको तीन ही स्टेजेस बताई हुई हैं, जैसे कि अर्थ वर्क, मैशनरी स्टेज और third one is RCC stage या फिर reinforcement stage. So one by one इसे समझते हैं। बट पहले inspection and quality control को समझ लेते हैं। जब भी हमें किसी भी अपने गोल को अचीव करना होता है तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि कंट्रोल लाना या फिर इंस्पेक्शंस करना। सो टाइम टू टाइम हम इंस्पेक्शन करते हैं अगर हमें अपना गोल को टाइमली अचीव करना है। सो, इसमें first one is earth work. Construction की बात हो रही है तो अर्थ वर्क पहले समझते हैं। जब भी कंस्ट्रक्शन होती है तो पहली स्टेज होती है वो अर्थ वर्क की ही होती है। अर्थ वर्क में हम सॉइल को चेक करते हैं कि जो आपके पास फाउंडेशन का जो बेस है जिस पर आपका पूरा स्ट्रक्चर रेस्ट कर रहा है वहाँ की सॉइल किस टाइप की है। सो उस पर डिफरेंट टेस्ट होते हैं। सो जो अर्थ वर्क है उसमें दो टाइप के इंस्पेक्शंस होंगे, मतलब दो स्टेजेस में यहाँ पर inspection होगा। एक इसमें इनिशियल स्टेज होगी और एक इसमें फाइनल या फिर सेकेंडरी स्टेज होगी। इनिशियल स्टेज तब जब हम सॉइल की टाइप को चेक कर रहे हैं, उसका मॉइस्चर कंटेंट को चेक कर रहे हैं, और सेकेंडरी में हम क्या करेंगे, सेकेंडरी स्टेज में हम चेक करेंगे जब हमारी एक्सकवेशन हो चुकी है, एक्सकवेशन की डेप्थ कितनी ली हुई है, तो उसमें भी inspection बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो that's इसका भी ध्यान रखना पड़ता है कि कितनी डेप्थ है। Then second stage is masonry stage. जब वहाँ पर मैशनरी वर्क हो रहा होगा तब भी वो हम inspection करेंगे। उसमें हम क्या चेक करेंगे कि जितना हमने पहले डिज़ाइन किया हुआ था कि इस दीवार की, इस वॉल्स की जो हाइट है, विड्थ है, वो एक स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। सो हम चेक करेंगे कि वो उसके अकॉर्डिंग है या नहीं है। प्लस जब भी वहाँ पर वुडन वर्क हो रहा है या विंडो बन रही है या डोर बन रही है, उसके साथ जो मैशनरी वर्क हो रहा है वो प्रॉपरली हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसमें वुडन वर्क की या फिर विंडो की कितनी हाइट दी हुई है। सो हम इसका भी inspection करना इंपॉर्टेंट होता है। Then third stage में जो inspection करेंगे वो हम आरसीसी पर करेंगे, मतलब रेनफोर्समेंट कंक्रीट स्टेज। तो इसमें आपके पास कॉलम्स, बीम्स वगैरह आ जाएंगे जिसमें रेनफोर्समेंट भी यूज़ हो रही है और कंक्रीट भी यूज़ हो रहा है। सो इसमें हम चेक करेंगे कि जो रेनफोर्समेंट हम यूज़ कर रहे हैं बीम या कॉलम्स के लिए, तो उसमें स्पेसिंग कितनी दी हुई है और कितनी डाया का बार्स हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। प्लस कंक्रीट का जो एक स्टैंडर्ड साइज़ रहता है वो क्या उसको हम फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। सो उस सब चीज़ का inspection हम आरसीसी स्टेज में करते हैं, क्योंकि बीम और कॉलम ही होता है जिससे हमारा लोड जो है ट्रांसफ़र होता है। सो ये थे stages of inspection and quality controls.
ये जो आपके पास चैप्टर है inspection and quality control, ये दो लेक्चर्स में कंप्लीट हुआ है। ये इसका सेकंड लेक्चर है और फर्स्ट लेक्चर मैंने अपलोड कर दिया है, तो आप वहाँ पर देख सकते हो।